नमस्कार बच्चों, स्वागत है सभी लोगों का Abhiyaan यूट्यूब चैनल पे। जी welcome you all सभी को। सॉरी सभी बच्चों को, देखो 10 मिनट आज हम थोड़ा सा लेट हैं, बिल्कुल शार्प 8 बजे ही क्लास चालू होगी आपकी, बिल्कुल चिंता नहीं करें, क्लास लेट नहीं होगी। किसी रीजन से अभी आज लेट हो गई है, क्लास का समय वही रहेगा, क्लास में कोई चेंज नहीं होगा, बिल्कुल उसी समय पे क्लास होगी, ध्यान रखिए अपना। और देखिए Abhiyaan यूट्यूब चैनल पे रोजाना 8 बजे क्लास होती है सुबह, जो करंट अफेयर जिसमें हम रिवीजन करते हैं, बिल्कुल याद रखिएगा, जिसमें क्या करते हैं हम हम सुबह रोजाना 8 बजे यहाँ पे सबसे पहले रिवीजन होगा, द हिंदू न्यूज Analysis होगा, static GK, PDF, Sunday weekly test. शाम को सात बजे छह बजे जो क्लास है आपकी वो मैथ्स की है, जो सभी परीक्षाओं के लिए मैथ्स है, शाम को 6 बजे। ये टीम है शानदार सी आपको दिख रही है, यहाँ पे अलग अलग सब्जेक्ट है, चार चारों की क्लासेस है सभी स्टेट के लिए। आज तारीख है 19 और मैं Sanmati Jain आपको current affair, maths, reasoning, Indian polity और इसके साथ मध्य प्रदेश का जो सामान्य ज्ञान है वो पेड कोर्सेस में पढ़ा रहा हूं। तो यहाँ पे देखिए यूट्यूब पर जो फ्री क्लासेस है मेरी दो चलती है, सिर्फ मैथ्स और करंट अफेयर की, बाकी सब्जेक्ट पेड कोर्सेस में चलते हैं। पेड कोर्सेस के लिए आपको कंप्लीटली याद रखें कि आ, जो Unacademy Learning App है वो इंस्टॉल करना पड़ेगी आपको। Unacademy Learning App को इंस्टॉल करने के बाद आप कंप्लीटली ये मान के चले कि एमपीपीएससी व्यापम अपना गोल सेलेक्ट करें, Sanmati Jain नाम सर्च करें यहाँ पे और फॉलो कर लें, ठीक है। फॉलो करने के बाद आपको मेरी जितनी भी फ्री क्लासेस है वो फ्री क्लासेस आपको अवेलेबल हो जाएगी। फ्री क्लासेस डेमो के रूप में आप देखने के बाद अपना कंप्लीट जो कोर्स का Subscription है वो लेने के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाएंगे। क्योंकि देखिए कहीं भी कुछ भी देखने के लिए, समझने के लिए हमको डेमो क्लासेस चाहिए होती है, तो वो डेमो क्लासेस आपको स्पेशल क्लासेस के रूप में मिल जाएगी। अब पेड कोर्सेज जो है इतने सारे चल रहे हैं और यहाँ पे मान के चले कि 20 नवंबर से मेरा कोर्स सारे चालू होने वाले हैं, 20 नवंबर से, और आज है 19 नवंबर, ठीक है, 19 नवंबर है आज, और 20 नवंबर से मेरे दो कोर्सेज जो है वो चालू हो रहे हैं, जिसमें मैं आपको कंप्लीट रीजनिंग पढ़ा रहा हूं और रीजनिंग के साथ सामान्य ज्ञान जो है उसकी क्लासेस चालू हो रही है, इंडियन Polity की भी चालू होगी और मध्य प्रदेश का सामान्य ज्ञान ये भी चालू हो जाएगी। तो बिल्कुल देर नहीं करें, Unacademy Learning App इंस्टॉल कर ली, गोल सिलेक्ट कर लिया हो तो आप आराम से यहाँ पे जा सकते हैं। इसमें जाने के बाद 1 ईयर Subscription, यहाँ जो लाइन होती है इसमें आप Subscription पे जाएं, प्लस पे जाएं और प्लस में Subscription पे जाने के बाद 1 ईयर सेलेक्ट करें, 8800 आपको अमाउंट यहाँ पे दिखेगा। अब यहाँ पे आप SJLIVE मेरा कोड यूज करें, 10% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा इसको अप्लाई करने के बाद, और 7920 में 1 ईयर और 11520 में 2 साल का कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले <clears throat> कल का रिवीजन याद रखिएगा, क्या करेंगे? कल का रिवीजन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए पढ़ने से ज्यादा महत्वपूर्ण रिवीजन का होता है ना। रिवीजन करेंगे हम, 15 क्वेश्चन करेंगे और 10 मिनट में करेंगे, याद रखिएगा 10 से 15 मिनट में 15 प्रश्न करेंगे। इसी के साथ चलिए कल के रिवीजन का पहला प्रश्न है, आपको कमेंट सेक्शन में उत्तर देते जाना है जी। कॉन्टेक्ट नंबर मोनिका परिहार जी मैंने दिया था पहले भी, आप ग्रुप से जुड़े हुए हैं, आप ले लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। कॉन्टेक्ट नंबर कोई इशू नहीं है, double nine two six four six five one zero seven, आप नोट कर लें इसको और मेरे को कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। पहले नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे, चलिए, महाराष्ट्र के किस स्थान को रामसर संरक्षण संधि के तहत अंतरराष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमि यानी कि वेटलैंड स्थल के रूप में चुना गया? हाल ही में अंतरराष्ट्रीय महत्व के लिए जो वेटलैंड आर्द्र भूमि स्थल जो महत्वपूर्ण स्थल होता है उसके रूप में चुना गया। राज्य मैंने आपके सामने चर्चा करी थी, बिल्कुल शानदार तरीके से करी थी मैंने चर्चा कि महाराष्ट्र के बारे में भी चर्चा करी थी, वेटलैंड जो चुना गया है उसके बारे में भी चर्चा करी थी। तो जल्दी से मेरे को इसका आंसर बता दें। यहाँ पे लोनार झील है, सपूतरा, सपूतारा पर्वत है, डहलोजी झील है या फिर सांभर झील है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कल ही कि वो क्या है, लोनार झील है, याद रखिएगा लोनार झील, ठीक है। क्या है? लोनार झील, लोनार झील। तो महाराष्ट्र की जो ये लोनार झील है, महाराष्ट्र का बुलडाना जिला है, याद रखिएगा। कहां पे है ये? महाराष्ट्र का जो बुलडाना जिला है, कौन सा जिला? बुलडाना जिला है ना। महाराष्ट्र का जो बुलडाना जिला है, इस बुलडाना जिला में जो लोनार झील है उसको रामसर संरक्षण संधि के तहत एक अंतरराष्ट्रीय आर्द्र भूमि के रूप में, आर्द्र भूमि स्थल के रूप में चुना गया, वेटलैंड के रूप में इसको चुना गया है रामसर कंजर्वेशन ट्रीटी के तहत। देखिएगा यहाँ पे ये तस्वीर भी दी है इस झील की। और कई हजार साल पहले बेसाल्ट बेडरोल पर उल्का पिंड के प्रभाव से लोनार झील का निर्माण हुआ था। तो लोनार झील कहां पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है, याद रखिएगा, दिमाग में बिठा लीजिएगा। यूनेस्को के द्वारा 1971 में स्थापित एक पर्यावरण संधि है, वो पर्यावरण संधि रामसर जो संधि है उसके नाम से जानी जाती है। 1971 में स्थापित करी गई थी, 1971 में किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा। समझ में आ गया। महाराष्ट्र एक नजर में अगर बात करें तो महाराष्ट्र जो है भारत, भारत का एक राज्य है, सभी को पता है, और ये दक्षिण मध्य में स्थित है। कहां स्थित है? दक्षिण मध्य में स्थित है भारत का शहर, जो राज्य है वो है। और इसी के साथ इसकी राजधानी मुंबई है। उद्धव ठाकरे, भगत सिंह कोश्यारी, उद्धव ठाकरे सीएम है, भगत सिंह कोश्यारी राज्यपाल है। मोर देन सफिशिएंट है जी। उल्का पिंड खारे पानी की, बिल्कुल। चलिए भारत ने कोविड 19 एशियन रिस्पांस फंड में कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर जो है, देखिए हाल ही में जो आसियान देश है, उस आसियान देश का जो सम्मेलन हुआ, उस सम्मेलन के तहत भारत ने में कुछ अमाउंट जो है वो रिस्पांस फंड में डालने के लिए, एक वित्तीय फाइनेंशियल हेल्प के लिए, फाइनेंशियल हेल्प का सुधार करने के लिए, विस्तार करने के लिए सहयोग दिया है। तो वो कितना है? एक मिलियन डॉलर। ठीक है, कितना है? एक मिलियन डॉलर। कितने देश हैं? दस देश हैं आसियान में, बिल्कुल याद रखिएगा, आसियान में दस देश। अब इसकी पुष्टि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सत्तरवां जो आसियान भारत शिखर सम्मेलन है उसमें की गई, जिसे वर्चुअली आयोजित किया गया था। एक मिलियन। भारत ने हाल ही में इनमें से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? देखिए जल्दी से बताओ, कौन सी मिसाइल का हाल ही में मिसाइल का परीक्षण हुआ है, एक मिसाइल का परीक्षण हुआ है, वो कौन सी मिसाइल है ये बताना है आपको जल्दी से। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी बच्चों को, जल्दी जल्दी आ जाए यार, सबके सब आ जाए, फटाफट आ जाए, देर ना करें बिल्कुल। <clears throat> चलिए क्यू आर एस ए एम, देखो quick response surface to air missile, याद रखना quick Q R S A M ये मिसाइल है। इसका मतलब क्या है? क्विक क्या है इसका मतलब? क्विक, इसका मतलब क्या है? Response, quick response surface, surface to air missile है ना, पूरा नाम याद रखिएगा इसका, तो अपने आप समझ में आ जाएगा आपका। ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। Quick response surface to air missile नाम है इसका। Quick reaction, quick reaction, sorry reaction reaction reaction, response reaction, quick reaction, quick response. ठीक है, चलिए, किसे अंतरराष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया? 2020 का जो बाल शांति पुरस्कार है वो किसे मिला है, आपको नाम बताना है। Quit quite quite reaction missile, चलिए 2020 से सम्मानित किया गया। साक्षी दुबे, अनिल तेजवानी, हेतल पारेख या फिर सादत रहमान, जल्दी से बताओ। तो यार देखो, अगर यहां पे आंसर की बात करें तो सादत रहमान जी जो हैं, बिल्कुल कहां के हैं ये? सादत, बांग्लादेश के जो सादत रहमान हैं उनको प्रतिष्ठित इंटरनेशनल चिल्ड्रन पीस प्राइज यानी अंतरराष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित उनके द्वारा स्थापित सामाजिक संगठन और जो मोबाइल ऐप साइबर टीन्स है उसको विकसित करने में उनकी भागीदारी के लिए किया गया। चलिए, ब्रिक्स समूह की आठवीं बैठक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के सहयोग पर आयोजित की गई। इस बैठक की अध्यक्षता कौन से देश ने करी? देखिए ब्रिक्स के बात करें हम यहां पे तो अध्यक्षता की बात करें तो यार देश कौन कौन से हैं? ब्रिक्स बोलो आर फाइव बोलो। ब्रिक्स बी से मतलब है ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। याद रखिएगा, ब्रिक्स ब्राजील, रशिया, चाइना और साउथ अफ्रीका और इंडिया भी, पांच देश का एक समूह है ये, संघ है ये। और अभी हाल ही में जो आठवीं बैठक हुई साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, उसकी कौन से देश ने अध्यक्षता की? तो रूस ने उसकी अध्यक्षता की। नोट कर लीजिएगा। देखिए वर्चुअल माध्यम से ये हुई है बैठक और इसके बीच विज्ञान, साइंस और टेक्नोलॉजी के सहयोग पर आयोजित की गई है इस बैठक को। चलिए, भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहां पर स्थापित किया गया है? भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहां पर स्थापित किया गया है? <clears throat> भारत का पहला चंदन संग्रहालय जो है वो कहां स्थापित किया गया? मैसूर में किया गया। अब मैसूर कहां पर है मेरे को बताएं एक नजर में, जल्दी से फटाफट जल्दी से बताओ मैसूर कहां पर है, मैसूर कहां है, जल्दी बताओ मैसूर कहां है, जल्दी जल्दी जल्दी। पहला देखो चंदन, तो यार देखो sandalwood museum in India founded on, the first sandalwood museum कहां जो है स्थापित किया गया? तो मैसूर में किया गया। मैसूर कहां पर है? कर्नाटक है ना। मैसूर कहां पर है? कर्नाटक में है। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु है। वहां के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा, येदियुरप्पा, येदियुरप्पा है और वजुभाई वाला वहां के राज्यपाल है। पूरी तरह से नोट कर लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा। रिवीजन करने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये बताओ आप तो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, हम रिवीजन को बंद करके हमारी जो रोज की क्लास होती है उसी में हम प्रश्न कर लें। आई थिंक एक दिन बाद फिर से एक बार रिकॉल कर लें हम न्यूज को, तो हमारा ज्यादा बेनिफिट होगा। ये सोचते हुए मैंने इन प्रश्नों को रिवीजन के रूप में लिया है। बिल्कुल, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिनेता, फिल्म निर्माता और समाजसेवी ने I am no मसीहा शीर्षक आत्मकथा जारी किए जाने की घोषणा करी है? तो हर एक बच्चे को यह पता होगा, सोनू सूद। जी हां, तो नवंबर 2020 में अपनी जो बुक है यह पुस्तक का सहलेखक मीना अय्यर के द्वारा किया जाएगा और बुक का नाम क्या है? I am no मसीहा। ठीक है, I am no मसीहा। हाल ही में भारतीय नौसेना ने दक्षिण मुंबई के मझगांव डाक में कौन सी पांचवी स्कॉर्पियन पनडुब्बी जो है वो लॉन्च करी? हाल ही में अभी लॉन्च करी है, उस पनडुब्बी का नाम बताना है आपको, नाम बताना है। वजीर मैंने बताया था, देखो मेरे को पता है कि वजीर का मतलब, मतलब अगर वजीर लिखेंगे तो आप इसे लिखेंगे ना, याद रखना। अब यहां पे क्या है? वागीर है, याद रखना क्या है? वागीर है, तो वागीर ही है वो एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन उसका, पर वजीर के नाम से मैंने आपको याद करवाया था इसको। जी Wazir is the right answer, बिल्कुल वजीर, वजीर, वागीर बोलते हैं इसको, याद रखिएगा इसको क्या बोलते हैं? वागीर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने दक्षिण मुंबई के मंझगांव डाक में पांचवी स्कॉर्पियन वागीर लॉन्च की। यह पनडुब्बी एंटी पनडुब्बी युद्ध, एंटी सरफेस वारफेयर, माइन बिछाने के लिए, खुफिया जानकारी जुटाने के लिए और क्षेत्र की निगरानी करने जैसे मिशन में सक्षम है, याद रखना। किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी रक्षा सचिव क्रिस मिलर का नया चीफ ऑफ स्टाफ चुना गया? बहुत बढ़िया है, ध्यान शानदार। देखिए अमेरिकी रक्षा सचिव क्रिस मिलर का नया चीफ ऑफ स्टाफ चुना गया तो वो भारतीय मूल के हैं और उनका नाम क्या है? काश पटेल। कौन है? काश पटेल। कार्यवाहक अमेरिकी रक्षा सचिव क्रिस मिलर का नया चीफ ऑफ स्टाफ चुना गया। यह नियुक्ति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा रक्षा सचिव मार्क एस्पर को पद से हटाने और क्रिस मिलर को कार्यवाहक सचिव के रूप में नियुक्त किए जाने के एक दिन बाद करी गई। ठीक है, चलिए, भारत में राष्ट्रीय मिर्गी दिवस कब मनाया जाता? बहुत बढ़िया प्रश्न है, कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा इसको रटने की आप लोगों को जरूरत नहीं है, पर मिर्गी दिवस मनाया जाता है भैया, कौन से दिन मनाया जाता है जल्दी से बताओ। देखो मिर्गी नामक एक बीमारी है, उस बीमारी से निपटने के लिए, उस बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, जागरूकता पैदा करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। मिर्गी को अपस्मार भी कहते हैं। क्या कर, कहते हैं? अपस्मार, अपस्मार भी बोलते हैं मिर्गी को। और ये तंत्रिका तंत्रीय एक विकार है, न्यूरोलॉजिकल कल जो डिसऑर्डर है वो है। ये क्या है? ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। क्यों है न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर? ये 17 नवंबर को मनाया जाता है हर साल। ठीक है, क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये अब आपका चालू हो जाता है स्टेटिक जीके। क्या चालू हो जाता है? स्टेटिक प्लस करंट की बात करें तो पांच क्वेश्चन करेंगे। महाराष्ट्र के वर्तमान राज्यपाल कौन है? जल्दी से बता दो इनका नाम। महाराष्ट्र के वर्तमान राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी। ठीक है, अब आसियान का मुख्यालय कहां पे स्थित है? जकार्ता में स्थित है, याद रखिएगा, जकार्ता, जकार्ता। महाराष्ट्र कहां पे? आसियान जो का मुख्यालय जकार्ता में स्थित है। वर्तमान में कौन सा देश ब्रिक्स समूह की अध्यक्षता करता है? वर्तमान में दक्षिण अफ्रीका जो है वो ब्रिक्स समूह जो है उसकी अध्यक्षता करता है। कर्नाटक के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? जल्दी से बता दो। देखो बजू भाई वाला, बजू भाई वाला क्या बोला था मैंने? वजू भाई वाला, ये जो है हमारे कौन है? वजू भाई वाला, ये हमारे वर्तमान में राज्यपाल है कहां के? कर्नाटक के। और मुख्यमंत्री जो है बी एस येदियुरप्पा है। ठीक है, क्लियर है आई थिंक। पांचवा, भारत के वर्तमान नौसेना अध्यक्ष कब है, कौन है? बहुत बढ़िया। देखिए यहां पे बताऊं मैं आपको, <clears throat> नौसेना यानी कि जल सेना, वायु सेना, और वायु सेना की बात करें हम, वायु सेना और थल सेना, ये तीन तरह की सेना है हमारे यहाँ पे। नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है हर साल, 8 अक्टूबर और 1 अप्रैल, ठीक है, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। तो वर्तमान में नौसेना अध्यक्ष कौन है? एडमिरल करमबीर सिंह, ठीक है। चलिए आज की जो प्रमुख खबरें हैं 19 तारीख की, अब फटाफट 20 मिनट में इसको हम कवर करेंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। क्या जो बच्चे लेट आ रहे हैं उनको नोटिफिकेशन लेट मिलता है? देखिए पढ़ना है तो आप लोग सीरियसली पढ़ें, क्योंकि करंट अफेयर जो है वो दोबारा लौट के नहीं आता है। दोबारा लौट के मतलब आज का निकल गया ना, तो याद रखिएगा दोबारा फिर वो रिवीजन में ही पढ़ेंगे आप, उस हिसाब से उस तरीके से आप दोबारा उसको नहीं पढ़ पाएंगे, और जो चला गया वो नहीं आ पाएगा, याद रखना। और महत्वपूर्ण तो सब कुछ है, और मैंने बोला भी था कि आज की क्लास, आज जो सामने हमारे किताब के सामने जो खुला हुआ है वही सबसे महत्वपूर्ण है, इस बात को दिमाग में बिठा लीजिएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए आज की जो प्रमुख खबर है वो देखते हैं हम, आज की क्या-क्या न्यूज है। देखिए महाराष्ट्र में किया जाएगा एशिया की पहली सौर ऊर्जा सक्षम टेक्सटाइल मिल का उद्घाटन। नोवाक जोकोविच ने छठी बार जीती वर्ष के अंत में विश्व का नंबर 1 खिलाड़ी रहने की ट्रॉफी। एक साल बढ़ाया गया ईडी के निदेशक एस के मिश्रा का कार्यकाल। एचडीएफसी और इंडस इंड बैंक को डाला गया विदेशी निवेश लिमिट की रेड फ्लैग सूची में। और पीएम मोदी ने राजस्थान में किया स्टेचू ऑफ पीस का अनावरण। देखिए पांच महत्वपूर्ण न्यूज है, पांच मोती है आज के, एक एक करके हम इसके बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। <clears throat> देखिएगा, देखो महाराष्ट्र में किया जाएगा एशिया का पहली सौर ऊर्जा सक्षम टेक्सटाइल मिल का उद्घाटन। देखिए ये दिख रहा है, ये टेक्सटाइल मिल है और पहली सौर ऊर्जा टेक्सटाइल मिल है। कौन सी? पहली सौर ऊर्जा। तो एशिया का पहला सौर ऊर्जा सक्षम कपड़ा मिल महाराष्ट्र के परभणी जिले में स्थापित किया गया। कहां स्थापित किया गया? परभणी जिले में स्थापित किया गया इसको। एक सेकेंड, हाँ, और 30 एकड़ लगभग जमीन में ये फैला हुआ है। जय भवानी महिलाओं की सहकारी कपड़ा मिल एशिया का पहली, देखिए कौन सी मिल, मिल का नाम पता होना चाहिए। अब देखिए कौन सी मिल है ये, जय भवानी। कौन सी मिल? जय भवानी महिलाओं की सहकारी कपड़ा मिल एशिया की पहली ऐसी मिल बन गई है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा पर काम करेगी, याद रखिएगा। इस परियोजना की स्थापना की कुल लागत लगभग 100 करोड़ रुपए है। <clears throat> मिल सूती कपड़े का प्रसंस्करण करेगी और जिले की कई महिलाओं को रोजगार भी यहां पे मिलेगा। परभणी महाराष्ट्र का प्रमुख कपास उत्पादक जिला है, याद रखना, प्रमुख कपास उत्पादक जिला महाराष्ट्र का कौन सा है? परभणी है। और जो मिल के परिचालन के साथ साथ जिले में औद्योगिक क्षेत्र के को गति भी प्रदान करेगा। यहाँ पे देखिए महाराष्ट्र तो मैं आपको बता चुका हूं, एक नजर में देखो, दो नजर में देखो, चार नजर में देखो। एक मई, फर्स्ट ऑफ मई 1960 महाराष्ट्र का गठन किया गया, ठीक है, एक मई को महाराष्ट्र का गठन किया गया। भगत सिंह कोश्यारी अभी वर्तमान में राज्यपाल है, भगत सिंह जी और भगत जी और उद्धव जी, ठीक है। तो भगत सिंह कोश्यारी जी वर्तमान में महाराष्ट्र के राज्यपाल है। उद्धव उद्धव सिंह ठाकरे जो है वो क्या है वर्तमान में वहां के, उद्धव उद्धव ठाकरे जो है वहां के सीएम है, चीफ मिनिस्टर है। लाइक करें सभी, thank you very much Ashutosh Bhavsar ji. <clears throat> चलिए अब अगली न्यूज जो है देखिए, सर्बिया के <clears throat> सर्बिया के जो जोकोविच छठी बार, देखिए सर्बिया के जो टेनिस खिलाड़ी हैं, सर्बियाई टेनिस स्टार जिनका नाम क्या है, नोवाक जोकोविच को 15 नवंबर को, 15 नवंबर को 2020 को वर्ष 2020 के वर्ष के अंत तक विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने के लिए एटीपी टूर नंबर वन ट्रॉफी जो है वो दी गई है, ठीक है। जिसके बाद वह छठी बार ट्रॉफी पाने वाले पीट संप्रास पीट संप्रास के बाद टेनिस इतिहास के एकमात्र दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। याद रखना, वे छठी बार छठी बार ट्रॉफी पाई है उन्होंने साल के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी की। सर्वश्रेष्ठ टेनिस खिलाड़ी नंबर वन, विश्व के नंबर वन टेनिस टेनिस खिलाड़ी कौन है? 2021 की जितनी भी परीक्षाएं हैं उन सभी में ये प्रश्न जो है खेल से रिलेटेड क्वेश्चन की बात करें तो ये सबसे महत्वपूर्ण हो जाएगा आपका। सबसे पहले नंबर का खिलाड़ी टेनिस खिलाड़ी कौन है? तो नोवाक जोकोविच है। याद रख लीजिएगा, कहां के हैं ये, कौन से देश से संबंध रखते हैं? तो ये सर्बिया के से संबंध रखते हैं। कौन से खेल से संबंध रखते हैं? तो टेनिस से संबंध रखते हैं, ठीक है। इससे पहले की बात करें तो देखो छठी बार बने हैं तो यार कब कब, 2011, 2012, 2014, 2018 और 2015। देखो पांच बार रह चुके हैं ये और छठी बार बने हैं, इतिहास में दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं। इससे पहले केवल पीट संप्रास शीर्ष रैंकिंग पर छह साल पूरे करने में कामयाब रहे थे। उन्होंने यह कारनामा उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस के बीच में उन्होंने किया था। छह साल तक नंबर वन रहे थे। अंतरराष्ट्रीय international tennis federation of international tennis की बात करें, एक नजर देखते हैं इसमें, तो अंतरराष्ट्रीय टेनिस महासंघ जो है विश्व टेनिस, व्हील चेयर टेनिस, समुद्र तट टेनिस का एक गवर्निंग बॉडी है, शासी निकाय है। एक मार्च 1913 को इसकी स्थापना करी गई थी। फर्स्ट ऑफ मार्च, एक मार्च 1913 को इसकी क्या करी गई थी, स्थापना करी गई थी। और इसका मुख्यालय कहां पे, लंदन में है। 211 राष्ट्रीय संघ है। डेविड हेगर्टी जो है यहां के क्या है, प्रेसिडेंट है अंतरराष्ट्रीय टेनिस संघ का। एक साल बढ़ाया गया ईडी के निदेशक एस के मिश्रा का कार्यकाल। केंद्र सरकार ने प्रवर्तन निदेशालय डायरेक्टरेट के निदेशक संजय कुमार मिश्रा के कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया। उनका कार्यकाल अगले सप्ताह समाप्त होना था, क्योंकि ईडी के निदेशक का पद दो वर्षों के लिए कार्यकाल का होता है। याद रखना, कौन सा एनफोर्समेंट डायरेक्टर, ईडी मतलब एनफोर्समेंट डायरेक्टर, नोट कर लीजिएगा। अब उनका कार्यकाल अगले सप्ताह समाप्त हो जाना था, बट उस उनका कार्यकाल कितने साल के लिए, दो साल के लिए बढ़ा दिया गया। संजय कुमार मिश्रा नाम है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब ये क्या है बताऊंगा मैं। अब राजस्व विभाग की बात करें तो राजस्व विभाग के द्वारा एक नोटिस जारी हुआ। उस नोटिस के तहत ये बात कही गई, क्या बात कही गई कि यार देखो, राजस्व विभाग के द्वारा मिश्रा जी की जो नियुक्ति है वैसे कब होनी थी, 2018 को उनकी नियुक्ति हुई थी। 2018 को आदेश को संशोधित किया गया, जो आदेश निकाला गया था कि 2018 में नियुक्ति के लिए। राष्ट्रपति ने 19 नवंबर 2018, 19 नवंबर की वो बात है, 19 नवंबर की बात है पिछले साल की, 19 नवंबर 2018 के पहले के आदेश में एक संशोधन को मंजूरी दे दी है। इसके बाद श्री संजय कुमार मिश्रा को एक प्रवर्तन निदेशालय निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था। आई थिंक समझ में हो गया होगा। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है, डायरेक्टोरेट ये क्या है, एक नजर हम इस पे डालेंगे। ईडी होता क्या है, देखो सामान्य ज्ञान में आपको पता होना चाहिए कि ईडी क्या होता है। देखो ईडी क्या है, एक सेंट्रल सेंट्रल जांच एजेंसी है। क्या है, केंद्रीय जांच एजेंसी है। और वो केंद्रीय जितना भी कानून होते हैं, सेंट्रल जो कानून होते हैं, और काले धन की रोकथाम करने के लिए रोकथाम अधिनियम के तहत, और जो विदेशी मुद्रा है, फॉरेन जो मुद्रा है, फॉरेन करेंसी की बात करें तो उससे रिलेटेड जितने भी अधिनियम है उसको पूरा पूरा देखते हैं। याद रखना, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या देखता है, काले धन की रोकथाम के लिए जिम्मेदार होता है। उसके बाद विदेशी मुद्रा फॉरेन जो करेंसी है उसके प्रबंधन मैनेजमेंट के लिए, इसके साथ साथ सारी चीजें जो केंद्रीय सेंट्रल लेवल पे जो रूल्स बनते हैं और जो कानून बनते हैं उनकी देखरेख के लिए जिम्मेदार होता है ईडी, याद रखिएगा, ठीक है। ये कानून मन, मन, मनी लॉन्ड्रिंग याद रखना, मनी लॉन्ड्रिंग मैंने बताया था अभी ब्लैक लिस्ट में शामिल होने वाला है पाकिस्तान। किसकी ब्लैक लिस्ट में? जो रूल बना हुआ है एफटीटी वाला, उसमें ब्लैक लिस्ट ग्रे लिस्ट बताई थी मैंने। तो जितना भी विदेशी या मनी लॉन्ड्रिंग, काले धन या जो टेरर होता है, टेररिस्ट होता है, टेररिस्ट को फंडिंग करना, ये सारी टेरर फाइनेंसिंग और मनी लॉन्ड्रिंग, काले धन की काले बाजारी, ये सारी चीजें जो है वो अवैध रूप से करना पूरी तरह से रोकने के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है, जिसमें क्रॉस बॉर्डर रेमुलेशन है, याद रखना। प्रवर्तन निदेशालय, अब इसकी स्थापना कब हुई? 1 मई 1956 को हुई, फर्स्ट ऑफ मई 1956। तो ये ईडी क्या होता है ये समझ में आ गया ना सभी बच्चों को? नहीं नहीं बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत थोड़ी आ रही है इसमें। नहीं नहीं बढ़िया चल रहा है, मेरे हिसाब से कोई समस्या नहीं आ रही। नहीं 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 पॉज नहीं हुआ, बफरिंग हो रहा, अब सही चल रहा है। नहीं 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 अंशु चौकसे जी देख लिए मैंने आपके कमेंट, सबके सब लाइक कर दो शानदार तरीके से। आ रही है आवाज, आ रही है, क्लास भी आ रही है। बहुत बफरिंग हो रही है आज, अरे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया है शायद, इसलिए बफरिंग हो रही होगी। हो जाएगा, सही हो जाएगा, बफरिंग कंप्लीट हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी, ठीक है। चलिए, एचडीएफसी और इंडसइंड बैंक को डाला गया विदेशी निवेश लिमिटेड की रेड फ्लैग सूची में। देखो, विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक एफपीआई की लिमिट की निगरानी करने वाली प्रणाली ने एचडीएफसी बैंक और इंडसइंड बैंक को रेड फ्लैग सूची में डाल दिया गया, ठीक है, रेड फ्लैग सूची में डाला गया है। किस सूचीबद्ध कंपनी को इस सूची में तब डाला जाता है, किसी भी जो रेड फ्लैग सूची है उसमें कब डाला जाता है? जब उसके पास जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो उपलब्ध विरासत अनुमेय सीमा तीन परसेंट से कम हो जाती है, तो रेड फ्लैग सूची में किसी भी बैंक को डाल दिया जाता है। तो एचडीएफसी और इंडसइंड बैंक को डाला गया विदेशी निवेश लिमिट की रेड फ्लैग सूची में। एफपीआई, एचडीएफसी बैंक और इंडसइंड बैंक को दोनों चौहत्तर प्रतिशत तक निवेश कर सकते हैं। एचडीएफसी बैंक के मामले में मौजूदा एफपीआई की हिस्सेदारी 71.3 प्रतिशत है, जबकि इंडसइंड बैंक की 73 प्रतिशत है, ठीक है। अब इंडसइंड बैंक की एक नजर डाल लेते हैं। भारत में कार्यरत निजी क्षेत्र का एक बैंक है ये। एचडीएफसी भी एक प्राइवेट बैंक है। बैंक की स्थापना 1994 में करी गई। इसका मुख्यालय पुणे में स्थित है, मैंने पहले भी चर्चा करी है। सुमंत कठपालिया जो है वर्तमान में सीईओ है, ऑनर इसके हिंदुजा ग्रुप है, फाउंडर जो है एसपी हिंदुजा है इसके। अगर इसी की बात करें एचडीएफसी, तो ये भी एक प्रमुख बैंक है और प्राइवेट बैंक है। मुंबई में इसकी स्थापना अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को करी गई, इसकी भी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे को करी गई। तो यहां पे समझने वाली बात है, 1994 में एचडीएफसी की भी स्थापना करी गई, 1994 में इंडसइंड बैंक की भी स्थापना करी गई। इसका मुख्यालय मुंबई में है, इसका मुख्यालय पुणे में स्थित है। सुमंत कठपालिया इसके सीईओ है, इसका मुख्यालय मुंबई में है, इसके संस्थापक बीबू बर्गीज है। ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने राजस्थान में किया स्टेचू ऑफ पीस का अनावरण। देखिए स्टेचू ऑफ पीस क्या है, देखिएगा ध्यान से समझिएगा इसको। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जैन आचार्य, जैन आचार्य कौन, विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज के सम्मान में बनाई गई एक शांति की प्रतिमा स्टेचू ऑफ पीस का अनावरण किया। कहां पे अनावरण किया उन्होंने? राजस्थान में किया, याद रखना। कहां पे किया? राजस्थान में किया स्टेचू ऑफ पीस। राजस्थान का जो पाली है उसमें जेतपुरा में विजय वल्लभ साधना केंद्र में आचार्य श्री विजय वल्लभ सूरी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा एक सौ इक्यावन इंच 12.6 फीट ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन किया गया। इस शांति की प्रतिमा का निर्माण अष्ट धातु यानी आठ धातु से किया गया, जिसमें तांबा मुख्य रूप से स्थित है। स्टेचू ऑफ पीस की एक नजर डालें तो जैन आचार्य विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज की एक सौ इक्यावन इंच की अष्टधातु प्रतिमा को शांति की प्रतिमा कहा जाता है। इसी के साथ एक सौ इक्यावन इंच ऊंची अष्टधातु प्रतिमा को राजस्थान के पाली में स्थित जो विजय वल्लभ साधना केंद्र है उसमें स्थापित किया गया है। मूर्ति जमीन से 27 फीट ऊंची, इसका वजन 1300 किलो है। राजस्थान भारत का गणराज्य का क्षेत्र के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल के आधार पर जो राजस्थान है वो राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है भारत का। और जयपुर राज्य की राजधानी है राजस्थान की। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी है और राज्यपाल की बात करें तो कलराज मिश्रा है राजस्थान के। आई थिंक सब चीजें क्लियर हो गई होगी जी। जी चला कौन सी न्यूज आ गई, पता नहीं चला कौन सी न्यूज आ गई। क्लियर है सभी को जी? रिंकू राठौर जी कौन टाइम पूरा कर रहे हैं, क्या हो गया?
क्लियर है? फ्लैग सूची बता दूं, मैंने अभी बताया था आपको कि ये जो फ्लैग सूची है ये क्या होती है। जो फ्लैग सूची होती है ना, रेड फ्लैग सूची, उस रेड फ्लैग सूची में क्या होता है देखिएगा, ध्यान से समझिएगा इसको कि एक्चुअल में रेड फ्लैग सूची होती क्या है, ठीक है। रेड फ्लैग सूची, अब याद रखिएगा, विदेशी पोर्टफोलियो की लिमिट की निगरानी करने वाली प्रणाली ने एचडीएफसी बैंक, एचडीएफसी बैंक की बात करें यहां पे, देखिए थोड़ा सा एक नजर डालें, जो रेड फ्लैग सूची मैंने आपको बताई है उस रेड फ्लैग सूची की अगर बात करें तो विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक एफपीआई की लिमिट की निगरानी करने वाली जो प्रणाली है उस प्रणाली ने एचडीएफसी बैंक और इंडसइंड जो बैंक है उसको रेड फ्लैग सूची में डाला गया। अब ये रेड फ्लैग सूची जो है, ये बताया ना मैंने रेड फ्लैग सूची, तो ये जो रेड फ्लैग सूची है ना, ध्यान से समझिएगा क्या होता है कि किसी सूचीबद्ध कंपनी को इस सूची में कब डाला जाता है, जब उसके पास विदेशी निवेश उपलब्ध जो विरासत है वो अनुमेय सीमा तीन परसेंट से कम हो जाती है तो रेड फ्लैग सूची में उसको डाला जाता है। तीन परसेंट से कम हो जाती है क्या विदेशी निवेश उपलब्ध जो है वो अगर तीन परसेंट से कम हो गया तो उसको रेड फ्लैग सूची में डाल दिया जाता है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया जी, क्लियर है, थैंक यू वेरी मच। और इसी के साथ आज की जो क्लास है हमारी एंड होती है। पांच न्यूज मैंने आप लोगों को बता दी, रिवीजन ये आज जो न्यूज हमने पढ़ी इसका रिवीजन भी हम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए SJLIVE यूज करें, Abhiyaan यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर ले, let's crack MP exam YouTube channel subscribe कर ले, मैथ्स की क्लास उस पे चलती है, करंट अफेयर की क्लास इस पे चलती है, लगातार बने हुए रहे, ठीक है। चलिए थैंक यू वेरी मच सभी बच्चों को, लाइक शेयर जबरदस्त कर दे, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी जल्दी लाइक शेयर कर दे सबके सब।